नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Technical Punit में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Slice Card Bill Payment के बारे में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको Slice Card के बिल पेमेंट से रिलेटेड कुछ बातें बताने वाला हूं। जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं कि Slice Card का बिल पेमेंट कैसे करना है। बहुत सारे लोगों को बिल पेमेंट करना नहीं आता है और बिल पेमेंट करते वक्त बहुत सारी गलतियां कर बैठते हैं, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे। Slice Card का बिल पेमेंट करते के टाइम में कौन-कौन से ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं, इसके बारे में भी आज हम बात करेंगे और Slice Card का बिल कब बनता है इसके बारे में भी आज हम बात करेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाऊंगा कि Slice Card का बिल कैसे जनरेट होता है, कैसे पेमेंट होता है, सारा कुछ आज हम इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल Technical Punit पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जितने भी नए नए वीडियोस हम अपलोड करेंगे उन सभी के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। साथ में दोस्तों आप मेरी आ, सिस्टर के चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उनके चैनल का नाम है पूनम जोन, तो इसके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि ये भी अच्छी अच्छी वीडियोस यूट्यूब पे अपलोड करती रहती हैं। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आ गए हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले हम अपने स्लाइस के ऐप को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा स्लाइस का ऐप है, तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आता है और यहाँ पे हमको अपना चार डिजिट का पिन डाल करके लॉगिन करना है। तो चलिए मैं अपना पिन डाल के लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा स्लाइस का लॉगिन हो चुका है और यहाँ पे हमारा पूरा प्रोफाइल हो गया है। तो दोस्तों अभी हाल में ही फैब खत्म हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो लास्ट जो हमारा बिल बना है तो वो हमारा पाँच सौ छियानवे का हमारा बिल बना है और इसकी जो ड्यू डेट है वो हमें पाँच मार्च को हमें पेमेंट करना है, ठीक है। तो अब देखो इसमें ना एक प्रॉब्लम एक ये आता है फेस करने को कि इसका स्टेटमेंट यानी कि ये जो पाँच सौ छियानवे रुपये है मैंने कहाँ खर्च किए थे और इसका पूरा जो ब्यौरा है, पूरा जो डिटेल है वो आप कैसे स्टेटमेंट कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों ऊपर आई बटन में मैंने एक वीडियो पहले से बना रखा है जहाँ पे आप अपना स्टेटमेंट डाउनलोड करने का वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को आप पूरा देख सकते हो और वहाँ पर स्टेटमेंट आप डाउनलोड करके चेक कर सकते हो कि आपने कहाँ कहाँ कितने रुपये खर्च किए थे। तो पूरा डिटेल स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए आप ऊपर आई बटन में मैंने वीडियो बना रखा है, तो आप वहां पे जाकर के चेक कर सकते हो और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसका लिंक दे रखा है, वहां से भी आप इस वीडियो को देख सकते हो कि भाई स्टेटमेंट कैसे डाउनलोड करना है। तो आप देखो हमें ना इसका बिल पेमेंट करना है। तो बिल पेमेंट करने के बारे में ना कुछ बातें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात कि इसका जो बिल पेमेंट जो आप कर रहे हो वो आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, ठीक है। कैसे करना है वो भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा।
अब बात करते हैं कि स्टेटमेंट यानी कि बिल आपका बनता कब है। तो दोस्तों देखो, जब भी पूरा महीना खत्म होता है, लाइक अगर मैं बात करूँ फरवरी की, अभी फरवरी खत्म हुआ है तो 1 से लेकर 28 फरवरी तक का जितना भी मेरा स्टेटमेंट था वो आज यानी कि 1 मार्च को हमारा बिल बन गया है, ठीक है। 1 मार्च को हमारा बिल बन गया है और हमें 5 मार्च तक उसका पेमेंट करना है। तो हर महीने की पहली तारीख यानी कि याद रखो फर्स्ट ऑफ the month, हर महीने की पहली तारीख को आपका बिल जनरेट हो जाता है और उसका स्टेटमेंट आपको मिल जाता है, वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पर आता है, ठीक है। मैंने पहले भी इसका वीडियो बना रखा है, उसको आप डाउनलोड कर लेना स्टेटमेंट को, ठीक है। और 5 तारीख को, हर महीने की 5 तारीख को आपको उसका बिल पेमेंट करना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, मेरे को 5 मार्च को पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए सिंपल हम क्या करेंगे, रीपे नाउ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए इस पे हम क्लिक करते हैं। तो रीपे नाउ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो रीपेमेंट का यहाँ पे सेक्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे 5 मार्च को हमें बिल पेमेंट करना है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा किसी प्रकार का कोई भी चार्जेस नहीं है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। प्रीवियस इंस्टॉलमेंट वगैरह सब हमारा जीरो, यानी कि हमें जो पेमेंट करना है वो पाँच सौ छियानवे रुपये का पेमेंट करना है। अब हम क्या करेंगे, नीचे क्लिक करेंगे पे नाउ पे, जो आपका पे नाउ का बटन है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो हमारा जो पूरा पेमेंट है पाँच सौ छियानवे रुपये का है और कोई भी अदर इंस्टॉलमेंट वगैरह नहीं है, कोई भी हमारा लेट फी वगैरह नहीं है। तो हमारा जो टोटल अमाउंट है वो पाँच सौ छियानवे का पे करना है और हम क्लिक कर देंगे पे नाउ पे। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो पाँच सौ छियानवे का जो हमारा मार्च का, जो हमारा फैब का स्टेटमेंट है वो पूरा है। तो ठीक है, हम यहाँ पे पे पाँच सौ छियानवे पे क्लिक कर देते हैं। अब देखो पेमेंट ऑप्शन आपके पास कौन-कौन से अवेलेबल होते हैं स्लाइस का बिल पेमेंट करते वक्त। तो यहाँ पे आप फ़ोन पे से पेमेंट कर सकते हो, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हो, गूगल पे से भी पेमेंट कर सकते हो, और भी अदर कोई यूपीआई है तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो इस पर क्लिक करके। दूसरा क्या है, यहाँ पे नेट बैंकिंग से भी आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो और डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अगर आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करोगे तो यहाँ पे आपका दस रुपये का चार्ज लग जाएगा, ठीक है। दस रुपये का आपका चार्ज लग जाएगा डेबिट कार्ड का पेमेंट का, ठीक है। तो नॉर्मली आपके लिए बेस्ट रहेगा कि आप यूपीआई का यूज़ करो, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपली फ़ोनपे का यूज़ करूँगा और यूजिंग फ़ोनपे पे हम क्लिक कर देंगे। तो अब यहाँ पे देखो do not back, अब यहाँ पे हमें बैक नहीं जाना है, हमें पूरा वेट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑटोमेटिक मेरा फ़ोन पे यहाँ पे ओपन हो चुका है और मुझे पाँच सौ छियानवे का पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सारे बैंक, जो भी मेरे बैंक लिंक है उसकी डिटेल्स अगर आ गई है। तो दोस्तों अगर आपके पास फ़ोनपे ऐप नहीं है तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। फ़ोनपे ऐप डाउनलोड करने का लिंक भी मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पे क्लिक करके आप फ़ोनपे डाउनलोड कर सकते हो। तो नॉर्मली अब मुझे इसका बिल पेमेंट करना है तो मैं यहाँ पे अपना स्टेट बैंक सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मुझे क्या करना है, सेंड पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे मुझे अपना जो भी मेरा यूपीआई पिन है वो मैं यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे मैंने अपना यूपीआई पिन एंटर कर लिया है। अब मुझे सिंपल यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्योर कनेक्शन यहाँ पे आ रहा है और पेड पाँच सौ छियानवे रुपये सक्सेसफुली यहाँ पर आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें थोड़ा सा वेट करना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हो congratulation you have won a scratch card. अब मुझे एक स्क्रैच कार्ड भी मिला हुआ है, तो चलिए इसको स्क्रैच करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो स्लाइस की तरफ से जो मैंने बिल पेमेंट किया है तो यहाँ पे मेरे को तीन रुपये का और कैशबैक मिल गया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना पूरा बिल पेमेंट कर सकते हो। अब हम यहाँ से थोड़ा बैक चले जाते हैं। ठीक है, आप चाहें तो अपनी सिक्योरिटी के लिए इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। ठीक है, तो ऑल राइट हमारा बिल पेमेंट हो गया है और हमें तीन रुपये का कैशबैक भी मिल गया है। और आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास एक एसएमएस भी आ गया है, hey Puneet your payment of पाँच सौ छियानवे रुपये is successful slice. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, और मेरे को यहाँ पे ज़ीरो है, कोई भी मेरे को नहीं मिला है। ठीक है, तो अब मेरा मार्च का स्टेटमेंट आप यहाँ पे देख सकते हो, अभी तक मेरा मार्च अभी स्टार्ट ही हुआ है। तो यहाँ पे मैंने पूरा बिल पेमेंट कर दिया है। प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितनी भी मेरी लिमिट थी वो आप यहाँ पे देख सकते हो, पैंतीस हज़ार का मेरे को लिमिट मिला है और यहाँ पे मेरा जो अभी बैलेंस है वो पैंतीस हज़ार दो है, क्योंकि कैशबैक भी मिला हुआ है। तो यहाँ पे इतना मेरा पूरा बिल पेमेंट बना है। तो इस तरीके से आप भी अपने Slice Card का बिल पेमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो आपको देखने को मिलता रहेगा। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम मिलते हैं एक नए वीडियो में, तो अभी के लिए गुड बाय, जय हिंद।